तो इतने प्रकार के इन विभिन्न कचरों को यूँ ही अगर छोड़ दिया जाए तो क्या होगा? क्या कचरे को ऐसा ही छोड़ देना सही है? नहीं ना। यानी ये जो कचरा है अगर यूँ ही छोड़ दिया जाए तो ये कहीं ना कहीं गंभीर परिणाम देगा और इसके कारण बहुत सारी समस्याएँ उत्पन्न होंगी। यानी कहीं ना कहीं इन औद्योगिक, घरेलू, बायोकेमिकल, इंडस्ट्रियल, एग्रीकल्चरल, मिनरल विभिन्न प्रकार के कचरों को उचित रूप से प्रबंधित करने की आवश्यकता है, यानी इसका सही तरीके से मैनेजमेंट करने की आवश्यकता है ताकि आने वाले समय में गंभीर परिणाम देखने को ना मिले। बच्चों, आपने ये सोचा है कि अगर इन कचरों को यूँ ही छोड़ दिया जाए तो किस-किस प्रकार की समस्याएँ हो सकती हैं? इन कचरों के कारण विभिन्न प्रकार की समस्या होती है। ये जो कचरा है ये स्वास्थ्य संबंधित समस्याएँ उत्पन्न कर सकता है। आप सभी जानते ही हैं कि अगर कचरे को यूँ ही छोड़ दिया जाए तो यह धीरे-धीरे क्या होने लगे, इसमें से कुछ कचरे जो होंगे वो धीरे-धीरे सड़ने लगेंगे और जब ये सड़ेंगे तो इसमें से बहुत अधिक मात्रा में विषैली गैसें उत्पन्न हो सकती हैं और ये जो विषैली गैसें हैं ये हमारे स्वास्थ्य को, हमारे वातावरण को क्या करेंगी, प्रभावित करेंगी और कहीं ना कहीं इस विषैली गैस का प्रभाव हमारे स्वास्थ्य पर पड़ेगा। ये जो कचरा है यह हमारी भूमि की उपजाऊ शक्ति को भी क्या करता है, कम करता है। ये हमारे पानी के स्रोतों में जाकर घुलेगा, जिसके कारण हमारे पानी के जो स्रोत हैं वो क्या हो जाएँगे, खराब होने लगेंगे या खराब हो रहे हैं। इसीलिए हमें कचरे का उचित प्रबंधन करने की आवश्यकता है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि कचरे के कारण किस किस प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न होती हैं। तो सबसे पहले है स्वास्थ्य संबंधी समस्या। स्वास्थ्य संबंधी समस्या के बारे में जानने से पहले एक उदाहरण से हम जानते हैं कि कचरे के कारण कितनी गंभीर समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। कचरे के कारण बहुत अधिक समस्या भी उत्पन्न होती है और यह कचरा कई बार भयावह स्थिति भी पैदा कर देता है। इसका एक उदाहरण जापान देश में देखने को मिला। उन जापान देश जहां सन उन्नीस सौ तिरपन में इस कचरे की समस्या के कारण एक भयावह स्थिति उत्पन्न हुई थी। वह क्या थी? तो ये जो जापान है वहाँ मिनीमाटा नदी बहती है। इस मिनीमाटा नदी के किनारे बहुत सारी फैक्ट्रीज हैं और ये फैक्ट्री किस चीज़ की है? फर्टिलाइज़र्स की। यानी ये जो फर्टिलाइज़र्स बनाने वाली जो फैक्ट्रियाँ थी, ये जो फैक्ट्रियाँ थी वहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में जो WASTE मटेरियल निकलता था वह WASTE मटेरियल इन मिनीमाटा नदी में बहा दिया जाता था और इस मिनीमाटा नदी में जो पानी बहा दिया जाता था उसमें बहुत अधिक मात्रा में मर्क्यूरिनेट पाया जाता था और यह जो मर्क्यूनेट था वह बहुत अधिक टॉक्सिक यानी बहुत अधिक जहरीला हुआ करता था और इस मर्क्यूरिनेट के कारण इस मिनीमाटा नदी में रहने वाली जो मछलियाँ थीं उनमें यह टॉक्सिक मटेरियल यानी मर्क्यूरिनेट जमा होता चला गया। अब इन मछलियों को उस मिनीमाटा नदी के किनारे रहने वाले लोगों के द्वारा खाया गया।
तो यह जो मर्क्यूनेट जो पदार्थ था, यह उन व्यक्तियों के अंदर जाना प्रारंभ हो गया, जिसके कारण ये जो व्यक्ति थे वे एक विशेष प्रकार की बीमारी से ग्रसित हो गए थे, जिसका नाम था central nervous system toxic disorder. Central nervous system toxic disorder एक डिसऑर्डर थी जिसमें इस मर्क्यूनेट के कारण उनका जो नर्वस सिस्टम था वो सही तरीके से कार्य नहीं कर पा रहा था, जिसके कारण वहाँ की के लोग जो थे वो इस बीमारी से ग्रसित होने लगे थे। यानी कि कचरे के कारण हमारे जीवन में स्वास्थ्यगत समस्याएं भी उत्पन्न हो सकती हैं, जिसका यह सही उदाहरण जापान में देखा गया था। आप इस टेबल को देखिए, इस टेबल पे आप विभिन्न प्रकार के वस्तुओं को देख रहे हैं और इन वस्तुओं को सड़ने में लगने वाला समय देख पा रहे हैं। जैसे पेपर बैग, ये जो पेपर बैग है ये पेपर बैग तीन से चार सप्ताह में सड़ता है। पेपर टिश्यू यानी जो टिश्यू पेपर हम यूज़ करते हैं वो टिश्यू पेपर जो होता है वो एक सप्ताह में सड़ जाता है। केले के छिलके जिसको सड़ने में एक महीने का टाइम लगता है और संतरे का छिलका जिसे सड़ने में छः महीने का टाइम लगता है। वहीं दूध के कार्टून, दूध जो होता है वो टेट्रा पैक में आता है, उसका जो कार्टून है वह सड़ने में पाँच साल लगता है। फिर हम रबर के बहुत सारे शूज़ पहनते हैं, बरसात के दिनों में अक्सर हम रबर के चप्पल और जूते पहनते हैं, तो ये रबर के चप्पल और जूते जो हैं इनको सड़ने में पचास से अस्सी साल लगते हैं। और पॉलीथीन जिनको हम धड़ल्ले से उपयोग करते हैं या कह सकते हैं जिनको हम बेझिझक यूज़ करते हैं, ये जो झिल्लियाँ हैं इन झिल्लियों को सड़ने में यानी पॉलीथीन को सड़ने में 200 से हज़ार साल लगते हैं। यानी विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को सड़ने और गलने में यानी उसको डिस्पोज होने में सालों साल भी लगते हैं। अब ये जो कचरा है अगर यूं ही छोड़ दिया जाए तो ये जो कचरे हैं ये हमारे पर्यावरण पर बहुत अधिक प्रभाव डालेंगे और हमारे स्वास्थ्य पर भी प्रभाव डालेंगे। आप सभी जानते हैं कि ये जो पॉलीथीन है अब धीरे-धीरे समुद्रों में भी पहुंच गई है। समुद्री जो जीव हैं जैसे कि सील, वेल और वहाँ के कछुए, ये भी इन पॉलीथीन के कारण हर रोज़ मर रहे हैं। यानी इन समुद्री जीवों की मृत्यु के पीछे कारण हम मनुष्य हैं, क्योंकि हम मनुष्य ही अपनी गतिविधियों के कारण उस पॉलीथीन को उस समुद्र तक पहुंचा रहे हैं। अगर हम पॉलीथीन का उपयोग करना ही बंद कर दें तो ये पॉलीथीन समुद्र तक पहुंचेगा ही नहीं और ये जो जीव हैं इनकी मृत्यु भी नहीं होगी। इस पॉलीथीन का प्रभाव केवल जलीय जीवों पर है ऐसा नहीं है। इस पॉलीथीन का प्रभाव हमारे चारों ओर पाए जाने वाले जीव जो कि स्थल में रहते हैं उन पर भी देखने को मिलता है, यानी स्थलीय जीवों पर भी मिलता है। स्थलीय जीव जैसे कि गाय, भैंस, बकरी, कुत्ते, बिल्ली और बहुत सारे पक्षी भी।
इन पक्षियों और इन विभिन्न प्रकार के जीवों पर भी इस पॉलीथीन का प्रभाव है और इस पॉलीथीन के उपयोग के कारण ये जीव भी मौत का शिकार हो रहे हैं, यानी इनकी भी मृत्यु हो रही है। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये जो पॉलीथीन है, इस पॉलीथीन का उपयोग हम पूर्ण रूप से बंद कर दें तो हम इन सभी जीवों को बचा सकते हैं, अपने पर्यावरण को स्वच्छ और साफ रख सकते हैं। सोमालिया, बांग्लादेश ऐसे देश हैं जहां पर पॉलीथीन पूरी तरीके से बैन कर दी गई है। कचरे के कारण उत्पन्न होने वाली एक और समस्या है, वह है प्रदूषण। जब कचरा जब इकट्ठा हो रहा होता है तो उस कचरे के कारण जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण और मृदा प्रदूषण, तीनों ही प्रकार के प्रदूषण हो रहे हैं। जल प्रदूषण जिसके कारण हमारे पानी के विभिन्न स्रोत जैसे नदी, तालाब, कुआं, इवन भूमिगत जल भी इस प्रदूषण के शिकार हो रहे हैं और जिसका कारण है कचरा। मृदा प्रदूषण, ये जो पॉलीथीन है अगर मृदा में छोड़ दिया जाए तो मृदा में उपस्थित होने के कारण वह मृदा की उपजाऊ शक्ति को छीन लेती है, यानी इस पॉलीथीन के कारण मृदा की जो उपजाऊ शक्ति है वो नष्ट हो जाती है। तो सोचिए, हम तो कितने सारे पॉलीथीन को यहाँ वहाँ यूं ही फेंक देते हैं। और तीसरा प्रदूषण वायु प्रदूषण, जैसे कि हम जान ही रहे हैं उद्योगों के कारण भी, और दूसरा हम जो ये कचरा इकट्ठा करते चले जा रहे हैं, इस कचरे के कारण भी बहुत सारी जहरीली गैसें निकल रही हैं और इन जहरीली गैसें कहाँ जाकर मिल जा रही हैं? हमारे वातावरण में। यानी कहीं ना कहीं ये कचरा जो है वो तीनों ही प्रकार के प्रदूषण को उत्पन्न कर रहा है। यानी हम ये कह सकते हैं कि कचरे के कारण स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी उत्पन्न हो रही हैं, समुद्री जीवों की मृत्यु हो रही है, स्थलीय जीवों की मृत्यु हो रही है, पशु और पक्षियों पर भी इसका प्रभाव पड़ रहा है और हमारा जो वातावरण है वह पूर्ण रूप से प्रदूषित हो रहा है, जिसमें जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण और मृदा प्रदूषण तीनों हो रहे हैं। हमारे आसपास इतने प्रकार के जो कचरे हैं, अगर इन कचरों का उचित देखभाल या उचित रख रखाव किया जाए तो यह जो कचरा है वह कम से कम हानि पहुंचाएगा। यानी जो घरों से निकलने वाला कचरा है, इस कचरे को अगर रिसाइकल करके पुनः उपयोगी वस्तुएं बना दी जाएं और जिन वस्तु जिन कचरों से पुनः उपयोगी वस्तुएं नहीं बनाई जा सकती हैं उनको सही तरीके से डिस्पोज कर दिया जाए तो कचरों से इतनी गंभीर समस्याएं उत्पन्न नहीं होंगी। यानी कहीं ना कहीं इस कचरे को उचित प्रबंधित करने की आवश्यकता है, यानी उसका सही मैनेजमेंट करने की आवश्यकता है। तो कचरा प्रबंधन क्या है? कचरा प्रबंधन का सीधा सा अर्थ है कचरे का उचित मैनेजमेंट जिसके द्वारा कम से कम हानि हो, हमारा पर्यावरण कम प्रदूषित हो और हमारे मानव जीवन पर और अन्य जीवों के जीवन पर इसका कम से कम प्रभाव पड़े।
कचरा प्रबंधन के लिए चार आर बताया गया है। ये चार आर आप देख पा रहे हैं, यह एक सूत्र दिया गया है जिसे हम चार आर फार्मूला भी कहते हैं। ये चार आर फार्मूला क्या है? रिड्यूस, रिफ्यूज, रीयूज और रिसाइकल। चलिए इस इन चारों आर को एक एक करके हम समझते हैं। पहला आर, पहला आर है रिड्यूस। रिड्यूस जिसका अर्थ होता है कम करना, अर्थात हम अपने आसपास उन वस्तुओं का उपयोग कम से कम करें जिनके कारण कचरा उत्पन्न होता है, या हम ऐसी गतिविधियाँ कम से कम करें जिनसे कचरा उत्पन्न होता है। एक उदाहरण है, आप सभी विद्यार्थी हैं, आप सभी हर साल अलग-अलग प्रकार की कॉपी और किताबों का उपयोग करते हैं। आप अपने द्वारा पढ़ी गई इस किताब को अपने पिछले वाले कक्षा के बच्चों को दे दीजिए। ऐसे करने से आपकी जो किताब है इसका जो उपयोग है वो क्या हो जाएगा, पुनः उपयोग हो जाएगा और किताबों को बनाने के लिए लगने वाले जो पेड़ों की संख्या है वो कम हो जाएगी, यानी पेड़ कम से कम कटेंगे। यानी हमने क्या कर दिया, अपनी आवश्यकता को कम कर दिया, यानी रिड्यूस। दूसरा आर है रिफ्यूज। रिफ्यूज का मतलब होता है मना करना, मना करना, नहीं बोलना, है ना। किसी भी क्रियाकलाप या ऐसी गतिविधि को नहीं बोलना जिसके कारण कचरा उत्पन्न होता है। और इसका सीधा सा उदाहरण है पॉलीथीन। आप चूँकि जान ही चुके हैं कि पॉलीथीन जो है वो एक ऐसा कचरा है जिसको सड़ने में हजारों साल लगते हैं, तो हमें इस प्रकार के वस्तु का उपयोग करना ही नहीं चाहिए। यानी हमें उसके बदले में दूसरा ऑप्शन सोचना चाहिए। जैसे कि अगर हम बाजार जाते हैं तो हम थैला लेकर जाएँ या पेपर बैग लेकर जाएँ, पॉलीथीन का उपयोग ना करें। तीसरा आर रीयूज। रीयूज का मतलब है पुनः उपयोग करना, यानी हमारे घरों में या हमारे आसपास इस प्रकार के कचरे होते हैं जिसका हम पुनः उपयोग कर सकते हैं। जैसे आपके घरों में निकलने वाले प्लास्टिक और कांच का जो कचरा है या टायर का कचरा, इसको हम पुनः उपयोग कर सकते हैं। इस, आप इस चित्र में देख पा रहे हैं कि कांच या प्लास्टिक की जो बोतलें हैं इसका उपयोग करके कितनी सुंदर बागवानी की गई है। यानी इस प्लास्टिक और कांच की बोतलों का उपयोग करके हम अपने घर की सुंदरता को बढ़ा सकते हैं। वहीं टायरों का को देखिए, आपने टायरों को देखा होगा कि इसका उपयोग अधिकांश जगहों पर सौंदर्य के लिए किया जाता है, बैठने के लिए टेबल बना लिया जाता है, तो कहीं गार्डन में इसका उपयोग हैंगिंग गार्डन के रूप में भी किया जाता है। यानी ऐसी वस्तु जो पहले हमारे लिए, यानी ऐसी वस्तु जो पहले हमारे लिए अनुपयोगी थी, उसे पुनः उपयोग में लाना ही क्या कहलाता है? रीयूज कहलाता है। और चौथा आर है रिसाइकल। रिसाइकल का मतलब होता है पुनः चक्रण। पुनः चक्रण मतलब ऐसा कचरा जिसका हम पुनः उपयोग कर सके। कैसे उपयोग कर सके? उदाहरण के लिए हम अपने घरों में सब्जियों और फलों के छिलके को फेंक देते हैं। ये सब्जियों और फलों के जो छिलके हैं, इनको हम गड्ढे में दबाकर इससे कंपोस्ट खाद बना सकते हैं, या फिर इस सब्जियों के छिलके और फलों के छिलकों को हम विभिन्न प्रकार के पशुओं को खिला सकते हैं ताकि वो उनको भोजन के रूप में प्राप्त हो सके। तो इस तरह से ये क्या कहलाएगा? रिसाइकल। कचरा प्रबंधन को लेकर हमारे भारत देश में व्यक्तिगत तौर पे भी और सामूहिक तौर पर अलग-अलग प्रयास किए गए और ये जो प्रयास थे बहुत सराहनीय थे, क्योंकि हमारे ही तरह अन्य नागरिक जो हैं वो कचरा और कचरे से उत्पन्न होने वाली समस्याओं के बारे में गंभीर रूप से सोचते हैं। हम अपने घरों में उत्पन्न होने वाले घरेलू कचरे में से अधिकांश कचरे का पुनः चक्रण कर कुछ नए उपयोगी पदार्थ का निर्माण कर सकते हैं। तो चलिए आइए एक उदाहरण देखते हैं कंपोस्ट खाद का। ये कंपोस्ट खाद क्या है और ये कैसे निर्मित किया जाता है? बच्चों, आपसे ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि कंपोस्ट खाद किसे कहते हैं, कंपोस्ट खाद का निर्माण कैसे किया जाता है, कंपोस्ट खाद कैसे बनता है, इसके बारे में जानते हैं। देखिए, कंपोस्ट खाद बनाने के लिए सर्वप्रथम एक गड्ढा खोदना होता है और इस गड्ढे में नमी युक्त कचरा जैसे कि सब्जियां और फलों के छिलके आदि को इसमें डाला जाता है और इस नमी युक्त कचरे के ऊपर मिट्टी डाल दी जाती है और ये मिट्टी जो होती है वो एक माह तक यूं ही रहने दिया जाता है। कुछ समय के पश्चात जो जीवाणु हैं वह इस नमी युक्त कचरे से स्वयं क्रिया करते हैं और क्रिया करके उसको सड़ाते और गलाते हैं, या कह सकते हैं कि उसके जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल कार्बनिक पदार्थों में तोड़ देते हैं, जिसके कारण यह जो कचरा है वो जैविक खाद में बदल जाता है। तो आप इस चित्र में देख पा रहे हैं कि गड्ढे में नमी युक्त सब्जियों को डाला गया, उसे ऊपर से मिट्टी से पूरी तरीके से ढक दिया गया है और ढकने के बाद कुछ समय के पश्चात जीवाणु जो होते हैं, यानी एक महीने के समय के पश्चात जीवाणु उसमें क्रिया करते हैं और क्रिया करने के कारण इसमें एक खाद का निर्माण हो जाता है, जिसे हम जैविक खाद या कंपोस्ट खाद कहते हैं।
इससे पहले अभी हमने जाना था कि बायोडिग्रेडेबल यानी जैव निम्नीकृत कचरा जो होता है वह एक समय के पश्चात सड़ जाता है और उसको सड़ाने के लिए जीवाणु या सूक्ष्म जीवों की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर ये जो कंपोस्ट खाद जो बन रहा है, ये कंपोस्ट खाद चूंकि जीवाणुओं की क्रिया के कारण बन रहा है, इसलिए हम जैविक खाद भी कहते हैं। इस प्रकार के बने हुए खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और इस प्रकार के खाद के कारण मिट्टी के जल को अवशोषित करने की जो क्षमता है वो अत्यधिक बढ़ जाती है। तो देखा आपने कि हम अपने ही घर से निकलने वाले कचरे से किस प्रकार से कंपोस्ट खाद का निर्माण कर सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे घरों से निकलने वाला जो कचरा है उसमें से अधिकांश कचरा या कह 50% जो कचरा है वह नमी युक्त कचरा या बायोडिग्रेडेबल कचरा होता है या गीला कचरा होता है। तो इस गीले कचरे का प्रबंधन हम अपने स्तर पर अपने घरों पर स्वयं कर सकते हैं और इस प्रकार से कंपोस्ट खाद का निर्माण कर अपने घर के गार्डन में इसका उपयोग कर सकते हैं। एक दूसरे प्रकार का खाद होता है जिसे हम वर्मी कंपोस्ट खाद भी कहते हैं। ये वर्मी कंपोस्ट खाद जो होते हैं वो केचुए की सहायता से बनाए जाते हैं। केचुए आप सभी जानते हैं किसान के मित्र के रूप में जाना जाता है। केचुए की सहायता से किस प्रकार से वर्मी कंपोस्ट खाद बनाया जाता है, आइए चलिए देखते हैं। बच्चों, आप यहाँ पर हम ये देख पा रहे हैं कि यहाँ पर भी एक गड्ढा है। इस गड्ढे में सबसे पहले एक पहली परत बिछाई गई है। वह पहली परत किसकी है? मिट्टी की। और ये मिट्टी कितनी मोटी है? 15 सेंटीमीटर मिट्टी की पहली परत बिछाई गई है। इस मिट्टी की पहली परत के ऊपर एक दूसरा परत जो कि 10 सेंटीमीटर मोटा है वह घास की बिछाई गई। अब इस घास की मोटी परत के ऊपर एक तीसरी परत जो कि 15 सेंटीमीटर मोटी है वह गोबर की बिछाई गई। आप यहाँ पर ये देख पा रहे हैं गड्ढा है, गड्ढे में मिट्टी है, मिट्टी 15 सेंटीमीटर मोटी परत है, उसके ऊपर 10 सेंटीमीटर घास की मोटी परत और उसके ऊपर तीन 15 सेंटीमीटर मोटी गोबर की परत बिछाई गई। यानी यहाँ पर तीन परतें हैं, मिट्टी की, घास की और गोबर की। अब इस गोबर की परत के ऊपर उत्तम नस्ल के कछुओं को छोड़ दिया गया है। ये कछुए धीरे-धीरे एक परत से दूसरी परत और दूसरी परत से करते हुए नीचे की पहली परत तक पहुंच जाते हैं, यानी मिट्टी की मोटी परत तक पहुंच जाते हैं। अब इस परतों को जूट की मोटी बोरी के माध्यम से ढक दिया गया है।
और इस पर समय-समय पर जल का छिड़काव भी किया जा रहा है। पंद्रह दिनों के बाद इस मिश्रण को पुनः फैलाया जाता है और पुनः फैलाने के साथ-साथ इसी समय यहाँ पर जैव निम्नीकृत कचरा, जिसमें कि सब्जियाँ और फलों के छिलके या नमी युक्त कचरा जो है वो इसमें मिला दिया जाता है और पुनः जूट की बोरी से ढक दिया जाता है। 20 से 30 दिनों तक इस परत पर पानी का छिड़काव किया जाता है और पानी का छिड़काव करने के कारण और केचुए की प्रतिक्रिया के कारण यह जो कचरा है वह सड़ने लगता है और सड़ने के कारण वह खाद में परिवर्तित हो जाता है। चूँकि यह खाद जो है केचुए की सहायता से बनाया जाता है, इसीलिए इसे हम वर्मी कंपोस्ट खाद कहते हैं। और इस खाद का उपयोग भी खेतों में या बागवानी के लिए किया जा सकता है या किया जाता है। तो बच्चों देखा आपने, कचरा प्रबंधन के कुछ तरीके हम स्वयं भी अपने स्तर पर अपने घरों में कर सकते हैं और इस कचरे की मात्रा को कुछ हद तक कम करने में अपना भी योगदान दे सकते हैं। तो बच्चों, क्या इस कचरे को यूँ ही इधर-उधर फेंक देना ही इसका समाधान है, या फिर इस कचरे को उचित जगह पर रखकर इसे पुनः चक्रण कर पुनः उपयोग में लाना इसका समाधान हो सकता है? तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमारे देश में अलग-अलग स्तर पर, चाहे वो व्यक्तिगत हो, चाहे वो एक इलाके के लोगों के द्वारा किया गया हो, या फिर सामूहिक रूप से किया गया प्रयास हो, इन सभी प्रयासों के द्वारा हमारे देश में अलग-अलग प्रकार से कचरा प्रबंधन के कार्य किए गए। तो चलिए आइए देखते हैं ये किस-किस प्रकार के प्रयास थे और कैसे-कैसे किए गए और ये कौन से शहर हैं जहाँ पर ये कार्य किए गए। तो सबसे पहला जो प्रयास किया गया वो प्रयास था गुजरात राज्य के सूरत शहर में। सूरत जो कि हमारे भारत देश का सबसे स्वच्छ शहर के नाम से प्रसिद्ध है। पहले कचरा जो है वो अन्यत्र कहीं भी फेंक दिया जाता था। सन उन्नीस सौ चौरानवे में यहाँ पर प्लेग नामक बीमारी फैली। प्लेग एक महामारी है, जैसे कि हम सभी ने कोरोना देखा। कोरोना एक संक्रामक रोग था जिसमें एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में यह रोग फैल जा रहा था। तो यह संक्रामक बीमारी थी और यह संक्रामक बीमारी जो थे वह जीवाणुओं के कारण फैल रही थी। और ये जो जीवाणु थे इसके वाहक कौन थे? चूहा। और चूहा, चूहा तो हर घर में पाया जाता है। और ये जो चूहे थे वे लोगों के भोज्य पदार्थों को भी संक्रमित करने लग गए, क्योंकि चूहे हर घर में किचन में नजर आ ही जाते हैं। तो ये जो चूहे थे वो घरों में रखे खाद्य पदार्थों को संक्रमित करने लग गए और इनमें प्लेग के जीवाणु पाए जा रहे थे। तो धीरे-धीरे करते करते पूरे सूरत, सूरत शहर में ये प्लेग नामक बीमारी फैल गई और इसने एक भयावह रूप ले लिया। इतना भयावह कि ये पूरा का पूरा शहर इस बीमारी की चपेट में आ गया।
इस शहर के रहने वाले लोगों ने इस बीमारी के लिए वहाँ के जिला प्रशासन और सरकारी विभागों को लिए को इसके लिए उत्तरदायी बनाया। जिला प्रशासन ने वहाँ फैली हुई गंदगी के कारण यह स्वीकार कर लिया कि यह जो बीमारी है इस गंदगी यानी कचरे के कारण उत्पन्न हुई है। फिर जिला प्रशासन ने अन्य विभागों के साथ मिलकर इस गंदगी को दूर करने के लिए कार्य योजना बनाई। अब इस कार्य योजना में उन्होंने अलग-अलग प्रकार के विभागों में अलग-अलग आयुक्त भी नियुक्त किए। आयुक्त मतलब जो इससे संबंधित कार्यों की निगरानी करेंगे। तो उन्होंने पूरे शहर को छह भागों में बांटा और पूरे शहर को जब छह भागों में बांटा गया तो इस पूरे शहर में जितने भी लोग थे उन लोगों को ये बताया गया कि आपको एक कार्ड दिया जा रहा है, इस तरह का एक कार्ड दिया जा रहा है। इस कार्ड में उनको क्या करना था? इस कार्ड में ये करना था कि वहाँ के नागरिकों को अपने इलाके में पाए जाने वाली गंदगी के साफ सफाई के लिए एक चिट्ठी लिखकर या कार्ड लिखकर प्रशासन को देना था। तो लोगों ने वही किया। उन्होंने अपने इलाके में पाई जाने वाली गंदगी को की सफाई के लिए अपने प्रशासन को वो कार्ड लिखकर भेजा। कार्ड को लिखकर भेजने के 24 घंटे के अंदर ही प्रशासन जो है उस पर कार्रवाई करता और कार्रवाई करने के कारण वो गंदगी जो है 24 घंटे में साफ हो जाती, यानी वो कचरा वहाँ से हटा लिया जाता। तो ऐसा करते करते ये सूरत शहर जो है वो एक जहाँ बहुत हमेशा कचरों का अंबार लगा रहता था, धीरे धीरे ये सूरत शहर अब स्वच्छ होने लगा। और साथ ही साथ प्रशासन ने एक योजना और बनाई कि ऐसा नागरिक जो गंदगी फैलाएगा या कचरे को अन्यत्र यहाँ वहाँ फेंकेगा उस पर जुर्माना लगाया जाए, जुर्माना यानी दंड लगाया जाए। और एक बार जुर्माना लग जाने के पश्चात अगर वह फिर से कचरे को दोबारा भी फेंकता है तो उसे दोबारा जुर्माना देना पड़ेगा। तो यह आज भी वहाँ पर किया जा रहा है और इसी कारण जो सूरत शहर है आज इतना स्वच्छ और साफ सुथरा दिखाई दे रहा है और इसी कारण यह हमारे भारत देश में एक स्वच्छ शहर के रूप में जाना जाता है। इसकी पहचान एक साफ सुथरे शहर के रूप में है। ये तो था सूरत राज्य का प्रयास जो प्रशासन के द्वारा किया गया। चलिए आइए एक दूसरा प्रयास देखते हैं जहां पर कुछ महिलाओं ने मिलकर के एक मुहिम चलाई या लोगों को कहना चाहिए जागरूक किया कि आप इस तरह से कचरे का उपयोग करें जिससे कचरा जो है वो कम से कम समस्या के रूप में आए। तो ये जो कार्य किया गया वो कर्नाटक के डोमलूर एक छोटा सा कस्बा है, वहाँ पर तीन महिलाओं ने मिलकर कार्य किया। इन तीनों महिलाओं ने क्या किया, घर घर जाकर लोगों को जागृत किया कि आपको दोनों कचरा यानी सूखा कचरा और गीला कचरा दोनों को एक साथ नहीं रखना है। उनके इस जागरण से पहले इस कस्बे के सभी लोग कचरा, गीला कचरा और सूखा कचरा एक साथ रखते थे।
तो इन महिलाओं ने क्या किया? इन महिलाओं ने घर घर जाकर लोगों को जागृत किया, समझाया कि गीला कचरा और सूखा कचरा दोनों को अलग अलग रखिए। गीला कचरा वे लोगों से इकट्ठे करते और इस गीले कचरे को सफ़ाई कर्मियों को दे देते और सूखा कचरा, वो सूखा कचरा एक जगह पर एकत्र करते और इस सूखे कचरे को वो अलग अलग भागों में पृथक्कृत करते। इससे पहले हमने देखा है कि सूखे कचरे को अलग अलग भागों में पृथक्कृत करके उसे रिसाइकल यूनिट में भेज दिया जाता है। तो यहाँ भी इन महिलाओं ने वही कार्य किया कि जो सूखा कचरा था उस सूखे कचरे को वो एक जगह पर एकत्र करने लग गई और उस सूखे कचरे में से ऐसा कचरा जो कबाड़ियों को बेचा जा सकता था, जैसे कागज, गत्ता, प्लास्टिक, कांच, इसको वो कबाड़ियों को बेच देती और कुछ ऐसा कचरा जो रिसाइकल यूनिट में भेजा जाना था उनको वो रिसाइकल यूनिट यानी पुनः चक्रण इकाइयों में भेज देती और इन इन पुनः चक्रण इकाइयों में भेजने पर ये जो कचरा था पुनः रिसाइकल होकर एक उपयोगी वस्तु के रूप में बनाया जाता था। तो इस छोटे से कस्बे में एक समय के बाद धीरे धीरे तो इस छोटे से कस्बे में एक समय के बाद सभी लोग यह समझ गए कि कचरे को गीला और सूखा दो अलग अलग प्रकार से रखना है, ताकि गीले कचरे को अलग उपयोग किया जा सकता है और सूखे कचरे को अलग तरह से रिसाइकल करके पुनः उपयोग में लाया जा सकता है। इन तीन महिलाओं के द्वारा जब इस छोटे से कस्बे में जब यह जागरूकता लाई गई तो उस जगह पर कचरे कम से कम उत्पन्न होने लगे और जो कचरा उत्पन्न होता भी तो वह कचरा रिसाइकल यूनिट को दे दिया जाता और इस प्रकार यह छोटा सा कस्बा कचरा का प्रबंधन उचित प्रकार से करने लगा और वह भी कचरा मुक्त होने लगा। अब आइए एक और प्रयास देखते हैं जो कि व्यक्तिगत प्रयास था। यह जो व्यक्तिगत प्रयास था वह तमिलनाडु, हमारे भारत देश के तमिलनाडु राज्य में किया गया। तमिलनाडु राज्य में वेल्लूर एक शहर है। इस वेल्लूर शहर में श्रीनिवासन व्यक्ति थे। ये व्यक्ति गणित में स्नातक थे और उस समय ये बेरोजगार थे। ये अपने लिए उस समय रोजगार यानी जॉब ढूंढ रहे थे। इस दौरान इनकी नज़र उनके ही शहर में फैले हुए गंदगी यानी कचरे पर गई। ये वो यह सोचने लगे कि इस कचरे का किस तरह से उचित प्रबंधन किया जाए कि ये जो कचरा है वो कम से कम समस्या उत्पन्न करे, क्योंकि हम सभी भी जानते हैं और श्रीनिवासन भी बहुत अच्छे तरीके से जानते थे कि जो कचरा है वह कहीं ना कहीं बहुत सारी समस्या उत्पन्न कर रहा है।
तो श्रीनिवासन जी ने पंचायत और जिला पंचायत दोनों के साथ मिलकर कार्य योजना बनाई। उन्होंने जिला पंचायत और पंचायत के साथ मिलकर इस कार्य योजना के तहत एक ज़मीन मांगी। वो ज़मीन थी उनके शहर के पुराने बस स्टैंड के पास में। अब पूरे शहर का कचरा जो है उस पुराने बस स्टैंड में ही आकर जमा होने लगा। ये जो श्रीनिवासन जी थे, इन कचरों को कई भागों में विभाजित करने लगे। कई भागों में क्यों विभाजित करने लगे? क्योंकि जो गीला कचरा था, जिसको सड़ाया जा सकता था, जिसके सड़ने से कचरा कम हो सकता था, इस गीले कचरे को वो अलग करने लगे और इस गीले कचरे के भी कई भाग होने लगे। इस गीले कचरे का कुछ ऐसा भाग जो जानवर खा सकते थे, उसको वो जानवरों को खिला देते और इन जानवरों से उन्हें गोबर प्राप्त होता और इस गोबर का उपयोग वे उपले यानी कंडे बनाने के लिए करते, जिसे छत्तीसगढ़ में छेना कहा जाता है। और ये गोबर और उपले जो हैं, इनको जलाने पर जो राख उत्पन्न होती, इस राख का उपयोग वो साबुन बनाने के लिए करते। वहीं कुछ ऐसा भी भोजन और कुछ ऐसा भी कचरा था जो इसको जानवर नहीं खाते थे, तो उसको उन्होंने केचुए की मदद से सड़ाना शुरू किया। केचुआ जो कि इन केचुआ जो कि इन भोज्य पदार्थों को सड़ाता और गलाता था और उससे खाद बन जाता था। इस खाद का उपयोग खेतों में किया जाने लगा। वहीं कुछ ऐसे भी कचरे थे जो केचुए की मदद से सड़ाए नहीं जा सकते थे, तो इन कचरों को यूँ ही हवा में खुला छोड़ दिया जाता था। अब कचरों को यूँ ही हवा में खुला छोड़ दिए जाने पर उसमें मक्खी, मच्छर आदि कीड़े आदि उत्पन्न होने लगे। अब मक्खी, मच्छर, कीड़े आदि से बचने के लिए श्रीनिवासन जी ने अन्य जीव को पालना शुरू किया, जैसे मुर्गे, मेढक, मछली। यानी ये जो मक्खी मच्छर हैं, इनको मुर्गे और मेढक और मछली ने क्या करने लगा, खाने लगी। अब ये मेढक, मुर्गी और मछली जो हैं, ये जब ये पल, इनको पाला गया तो इनके लिए पानी की आवश्यकता पड़ी, तो उसके लिए तालाब बनवाया गया। अब इस प्रक्रिया के दौरान थोड़ा गंदा पानी बाहर निकलता, तो इस गंदे पानी को साफ करने के लिए उन्होंने उसमें मछली और बतख को भी पालना प्रारंभ किया। मछली और बतख के को पालने के कारण ये जो पानी था वो ऑक्सीकृत होने लगा, यानी साफ होने लगा। अब इस पानी का उपयोग खेतों में किया जाने लगा। तो खेतों में जब ये पानी का उपयोग किया गया तो देखा गया कि जो कचरा है और कचरे से निकलने के दौरान निकलने वाला जो अन्य पदार्थ है वह सभी उपयोग में आने लगा। इस, इसी प्रकार जो गोबर था, इस गोबर से जो उपले थे उसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाने लगा।
वहीं इस गोबर का उपयोग गोबर गैस संयंत्र में गोबर गैस प्राप्त करने के लिए किया जाने लगा। बचे हुए गोबर का उपयोग खाद के रूप में किया जाने लगा। कंडे या उपलों को जलाने के पश्चात जो राख बनती, इस राख का उपयोग साबुन बनाने के लिए किया जाता। इस कचरे में कुछ कचरा जैसे कि संतरे के छिलके, नींबू के छिलके इत्यादि भी होते थे, तो इन छिलकों का उपयोग भी राख के साथ साबुन बनाने के लिए किया गया। वहीं इन कचरों में बाल भी थे। हमारे और आपके बाल जो कचरों में जाते हैं वो भी कचरा का एक हिस्सा है, तो उसी तरह वहाँ पर भी बाल पाए जा रहे थे। तो ये जो बाल है इसको उन्होंने व्यापारियों को बेच दिया। तो इस प्रकार से धीरे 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 हर एक कचरे का वहाँ उपयोग होने लगा, यानी रिसाइकल करके पुनः उपयोग किया जाने लगा। वहीं कचरे में कुछ कुछ हड्डियाँ भी पाई जा रही थी, तो इन हड्डियों में बहुत अधिक मात्रा में कैल्शियम फास्फेट पाया जाता है। तो इस कैल्शियम फास्फेट का उपयोग वो विभिन्न प्रकार के खादों को बनाने के लिए करने लगे। तो इस प्रकार से धीरे धीरे सभी कचरे जो है वो उपयोग में आने लगे। तो एक समय के पश्चात वहाँ पर जो कचरा था वो सारा कचरा जो है पुनः उपयोग में लाया जाने लगा और गीला कचरा जो है वो खाद और अन्य सामग्री बनाने के लिए काम में आने लगा। तो देखते देखते श्रीनिवासन जी ने जैव निम्नीकृत कचरे का अच्छा उपयोग करना सिखा दिया। तो इस प्रकार वह जो इलाका था वह धीरे धीरे कचरा मुक्त होने लगा और जो कचरा उत्पन्न भी होता तो वह कचरा इस प्रकार से पुनः उपयोग में लाया जाने लगा। तो इस प्रकार से कचरा जो है वो उचित तरीके से प्रबंधित किया जा सकता है। तो देखा बच्चों आपने, चाहे व्यक्तिगत हो चाहे सामूहिक हो, दोनों ही प्रकार से कचरे का उचित प्रबंधन किया जा सकता है। अब आप बताइए, अभी हमने तीन तरीके जाने, इन तीनों तरीकों में से आपको कौन सा तरीका सबसे अच्छा लगा और क्यों? आप स्वयं सोचिए, क्या इन तीनों तरीकों में से कोई एक तरीका हम अपने इलाके में उपयोग में ला सकते हैं? क्योंकि इसके पहले भी हम बात कर चुके हैं कि यह अध्याय केवल परीक्षा में लिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए हम नहीं पढ़ रहे हैं, बल्कि इस पाठ के माध्यम से हम वह कौशल सीख रहे हैं जिसके द्वारा हम अपने आसपास के इस कचरे से उत्पन्न होने वाली समस्याओं का निदान भी कर सकें। यानी इस पाठ से हम यह सीखेंगे या सीख रहे हैं, यानी इस पाठ से हम यह सीख रहे हैं कि किस प्रकार कचरा कम से कम उत्पन्न किया जाए और उत्पन्न हुए कचरे का किस प्रकार से पुनः उपयोग किया जाए ताकि कम से कम समस्याएँ उत्पन्न हों। हमने इस पाठ में यह जाना कि ऐसी वस्तुएँ जो हमारे लिए अनुपयोगी हैं वह कचरा है और जो उपयोगी है वह कचरा नहीं है।
जो वस्तुएँ आपके लिए अनुपयोगी हैं वही किसी अन्य के लिए उपयोगी हो सकती हैं, जैसे पुराना न्यूज़पेपर या प्लास्टिक के टूटे फूटे सामान और कांच के टूटे फूटे सामान। ये हमारे लिए अनुपयोगी है, इसलिए हमारे लिए कचरा है, लेकिन किसी अन्य यानी कबाड़ी वाले या रद्दी वाले के लिए उपयोगी हैं, क्योंकि वे इसे खरीदते हैं और खरीद कर अपना आय प्राप्त करते हैं, यानी ये उनके आय के स्रोत हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि उपयोगिता के आधार पर ही हम ये कह पाएँगे कि कोई भी वस्तु कचरा है या नहीं, यानी वस्तु की उपयोगिता और अनुपयोगिता ही उस वस्तु को कचरा होगी या नहीं होगी इस बात का निर्धारण करेगी। अनुपयोगी होगी तो वो कचरा होगी, उपयोगी होगी तो वह कचरा नहीं होगी। कचरे के विभिन्न स्रोत हैं, यानी कचरा कहाँ कहाँ पर उत्पन्न होता है। कचरे के विभिन्न स्रोत जिसमें हमने देखा डोमेस्टिक WASTE, घरेलू कचरा, जिसके अंतर्गत घर से निकलने वाले विभिन्न प्रकार के कचरों को शामिल किया गया है, जैसे कि सब्जियों और फलों के छिलके, पुराने न्यूज़पेपर और विभिन्न प्रकार के पुराने कपड़े, पुरानी वस्तुएँ। दूसरा प्रकार इंडस्ट्रियल WASTE, विभिन्न प्रकार के इंडस्ट्रीज़ में जो नए पदार्थ का निर्माण किया जाता है उस निर्माण की प्रक्रिया के दौरान विभिन्न प्रकार का WASTE जो है होता है वो उत्पन्न होता है और ये जो WASTE है वो द्रव, गैस और ठोस के रूप में बाहर निकाला जाता है। बायोकेमिकल WASTE यानी यह hospital, nursing home, pathology lab से निकलने वाला जो कचरा होता है वह बायोकेमिकल WASTE कहलाता है। एग्रीकल्चरल WASTE, कृषि कार्य के दौरान भी बहुत सारे कचरे बाहर निकलते हैं और इस, इसे ही हम एग्रीकल्चरल WASTE कहते हैं। एनिमल WASTE, पशुओं की देखभाल के दौरान भी विभिन्न प्रकार के कचरे उत्पन्न होते हैं जिसके अन-, जिसे एनिमल WASTE के अंतर्गत रखा गया है। न्यूक्लियर WASTE, nuclear power plant में विभिन्न प्रकार के रेडियो एक्टिव पदार्थों का उपयोग किया जाता है। ये जो रेडियो एक्टिव पदार्थ हैं ये न्यूक्लियर WASTE कहलाते हैं। मिनरल WASTE, उद्योगों के द्वारा विभिन्न प्रकार के केमिकल को पानी में बहा दिया जाता है, जिसमें आर्सेनिक और कैडमियम, ये ऐसे मिनरल्स हैं जो बहुत अधिक हानिकारक हैं और ये मिनरल WASTE के अंतर्गत आते हैं। फिर इन कचरों को अलग-अलग रूप से पृथक्कृत किया करना ही सेग्रीगेशन कहलाता है। सेग्रीगेशन है पृथक्करण, यानी सभी प्रकार के कचरे को एक जगह पर नहीं रखा जा सकता। इन कचरों को उनकी प्रकृति और उनके उपयोग के आधार पर अलग-अलग भागों में बांटा जाता है, जिसे हम सेग्रीगेशन या पृथक्करण कहते हैं। तो पृथक्करण जो होता है वो कचरे के प्रकार के आधार पर किया जाता है। तो कचरे के प्रकार कौन-कौन से हैं? तो कचरे के प्रकार है, पहला तो है कचरे में उपस्थित नमी के आधार पर कचरे को दो भागों में बांटा गया है, गीला कचरा और सूखा कचरा। गीला कचरा जिसमें नमी उपस्थित होती है, जैसे सब्जियों और फलों के छिलके। सूखा कचरा जिसमें नमी उपस्थित नहीं होती है, जैसे कि प्लास्टिक और कांच के टूटे हुए सामान।
मानव जीवन पर और हमारे पर्यावरण पर इन कचरे का क्या प्रभाव पड़ रहा है, इसके आधार पर कचरे को दो भागों में बांटा गया है, हजार्डियस और नॉन हजार्डियस। हजार्डियस कचरा ऐसा कचरा जो बहुत अधिक खतरनाक है, जिसके होने के कारण हमारे पर्यावरण पर और मानव जीवन के स्वास्थ्य पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। और इस प्रकार का जो WASTE होता है वो इंडस्ट्री से और न्यूक्लियर पावर प्लांट से निकलता है। नॉन हजार्डियस जिससे कम हानि होती है उसे हम नॉन हजार्डियस कचरे के अंतर्गत रखते हैं। कचरे का प्रकार, अगर कचरा किस प्रकार का है, सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है, ठोस, द्रव, गैस, किस प्रकार का कचरा है, उसके आधार पर कचरे को तीन भागों में बांटा गया है। कचरा सॉलिड, सॉलिड WASTE, ठोस कचरा जो आसानी से हमको दिखाई दे देता है, घर से निकलने वाले विभिन्न प्रकार के कचरे जैसे गत्ता, कार्डबोर्ड, टूटे हुए गमले, ये सभी क्या है, ठोस कचरे के उदाहरण हैं। लिक्विड WASTE, उद्योगों से निकलने वाला जो हानिकारक कचरा है वो कई बार पानी में मिला दिया जाता है और पानी में मिलाकर बहा दिया जाता है, इसको हम लिक्विड WASTE के अंतर्गत रखेंगे। गैसियस WASTE, उद्योगों से निकलने वाला जो धुआं है वह गैसियस WASTE के अंतर्गत रखा जाएगा। और कई बार हम टायरों को जलाते हैं, टायरों को जलाने के कारण बहुत अधिक मात्रा में धुआं उत्पन्न होता है और ये जो धुआं है यह भी इसी गैसियस WASTE के अंतर्गत रखा जा सकता है। हमारे आसपास बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पाए जाते हैं और ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जैसे कि TV, mobile, pen drive, DVD, CD, chips और विभिन्न प्रकार के कैमरे, ये सब हम उपयोग में लाते हैं और ये सब भी एक प्रकार का कचरा है जिसे हम ई WASTE कह सकते हैं। हमारे आसपास जितने भी प्रकार के कचरे पाए जा रहे हैं उसमें से अधिकांश कचरा जो है उसको रिसाइकल करके पुनः उपयोग कर वाली वस्तुओं का निर्माण किया जा सकता है। कचरा प्रबंधन के अंतर्गत कचरों को इस प्रकार से प्रबंधित किया जाता है कि उसको पुनः उपयोग किया जा सके और कचरा प्रबंधन के लिए समय-समय पर हमारे भारत देश में व्यक्तिगत रूप से और सामूहिक रूप से अलग-अलग प्रयास भी किए गए हैं। कचरा प्रबंधन के लिए चार आर बताया गया है। चार आर यानी एक तरह का ये सूत्र है, यह है रिड्यूस, रीयूज, रिफ्यूज और रिसाइकल। रिड्यूस यानी कम से कम उपयोग में लाना, ऐसी वस्तु जिससे कचरा उत्पन्न होता है उसे कम से कम उपयोग में लाना। रिफ्यूज मना करना, जैसे कि पॉलीथीन को हम पूरी तरीके से अगर बैन कर देते हैं, उसका उपयोग हम नहीं करते हैं तो कचरा कम उत्पन्न होगा। रिसाइकल पुनः उपयोग, जिसके अंतर्गत हमने कंपोस्ट और वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने की प्रक्रिया के बारे में जाना, जिसमें नमी युक्त कचरे का उपयोग करके इन दोनों खादों का निर्माण।